अप सभी को वेडिंग गरीन इफेक्स में स्वागत हैं तो आज की इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं आप अपने फोटो का बेग्राउंट को कैसे हटा सकते हैं सिर्फ एक क्लिक में तो चलिए फ्रेंड्स हम वीडियो को स्टाट करते हैं अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे और बगल पे जो घैंटी है उसको भी दबा दिजे ताकि इसी तरह के वीडियो सबसे पहले आपको मिले तो फ्रेंड्स से इसके लिए आपको एक एप का जुरुरत पड़ेगा तो चलिए हम इस एप के वारे भी बता देंगे आप कहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले हम आपको बता देते हैं आप फोटो का बेगरांड को कैसे चेंज कर सकते हैं तो simply से friends हम यहां से एक photo को choose कर लेते हैं तो choose करने के बाद friends से आपको उपर पे click कर देना है इस वाले चीन पे इस पे click करने के बाद friends से देखिए उसके बाद कुछ add आ गया तो आपको भी यहां से add को हटा देना है तो हटाने के बाद friends से यह देखिए कि वेट करने के बाद फ्रेंट से देखिए कुछ ऑप्सन से इस तरह से आजाएगा यहां पर कुछ बैग्राउंट है हेयर कलर है और यहां पर कॉलर है तो आप चाहे तो आप यहां से बाल को भी कलर कर सकते हैं यहां से ठीक है आप चाहे तो यहां से कोई भी बाल पर कोई भ करना है तो उसके लिए आपको यहां पर गलिक्रना है तो देखिए यह ऐटमेटिक आपका बेगराउंड चेंज हो जाएगा अगर आप चाहिए तो आप यहांसे कोई भी बेगराउंड को लगा सकते हैं पीछे पे बहुत सारे बेगराउंड है आप यहां से चूज़ करके कोई भी बेग्राउंट आप अपने फोटू पर लगा सकते हैं तो चलिए फ्रेंस हम इसी पर लगा देते हैं और उसके बाद इसको हम अर्जेस्ट करके इस तरह से रग देते हैं अगर आप चाहे तो आप यहां से फोटू को छोटा बराभी कर सकते हैं तो यह सकते हैं उसके बाद आपकको फोटू को सेत करना है इस तिर पर इस तिर पर किलिक करने के बाद communism सिइअपके यहां से बैक कर देना है प्र फिर से तु यहां से यहां ठीक है शेव बता रहा था तो इस तरह से आपका सेव हो जाएगा तो चलिए फ्रेंट से अपको किस्तर से डाउनलोड करते हैं हम इसके बाड़े में बता देते आपको तो हम यहां से सिंपली से बैग आते हैं कि अंठ्यचनल को सब्सक्रायम कर दिए और लाइक भी कर दिजिए तो फरेंग से सबसे पदले आपको प्लेश्र को ओपिंण कर लेते ऐं से उपें करने के बाद के साब को मियात साब को यहां पें सर्च कर देंगा इसका कुछ option से इस तरह से आप इसको देख लेजिए आपको इसी को download करना है ठीक है उसके बाद आपको इहां से download कर लेना है क्योंकि यह मेरा download किया हुआ है इसलिए यह open देखाड़ा है